Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. इस वीडियो में हम लोग practical geography का जो टॉपिक आपका map projection है, इसके पहले हम लोगों ने आपका मापन के बारे में देख लिया था। मापन यानी कि जो आपका स्केल होता है, मैप मैप स्केल, ठीक है, मानचित्र मापक जो था उसके बारे में हम लोगों ने देखा था। उस पर जो mcq आते हैं आपके प्रश्न यहाँ एग्जाम में, mcq का मतलब कि न्यूमेरिकल टाइप वाले जो प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं उसको भी हम लोगों ने वहाँ पे डिटेल्ड में सॉल्व किया था। तो ये पूरा जो है आपको कहाँ मिल जाएगा, ये आपका जो ऐप है हमारा, ठीक है, ऐप पे आपको मिल जाएगा, वहाँ जाके आप इसको देख सकते हैं टोटल, ठीक है। ये आपका GS by diwakar करके एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करिए। और यहाँ पे जो कोर्सेज आपका है, जैसे आरपीएससी का भी चल रहा है, कॉलेज लेक्चरर का, अब चूंकि जो ये पूरा टॉपिक है map projection, इस पे हमने लगभग दस पेज का आपका नोट्स प्रोवाइड करा दिया है, इसका वीडियो भी मिल जाएगा। और इसी टोटल जो आपका नोट्स प्रोवाइड कराया गया है, इसमें जितने प्रश्न आपको दिखाए जाएंगे आप देखेंगे यहाँ पे कि आपके एग्जाम में ये पूछे गए हैं कहीं न कहीं, ठीक है। ugc NET में भी असिस्टेंट प्रोफेसर के पर्पज से आप सोच रहे हो, या आपका जो झारखंड प्रवक्ता है वहाँ के भी सिलेबस में भी है, राजस्थान का जो फर्स्ट ग्रेड है उसके सिलेबस में भी है, अभी जो आपका ईएमआरएस का आया उसके सिलेबस में भी map projection है, और एमपी का जो सिलेबस है उसके प्रैक्टिकल में भी map projection है, उत्तराखंड पीजीटी में भी map projection है, लेकिन यूपी पीजीटी में आपका प्रैक्टिकल पोर्शन नहीं शामिल है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। इसके अलावा यदि आप हमारे बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका देखिए ये व्हाट्सअप नंबर है, इससे भी संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा जो एप्लीकेशन है GS by diwakar करके, online GS by diwakar भी आप सर्च करेंगे तो भी मिल जाएगा, ठीक। तो चलिए यहाँ से शुरू करते हैं और यहाँ से आप लोग भी अपना जो है प्रैक्टिस चेक करते रहिए कि इसमें से आपका टोटल कितना क्वेश्चन सही हुआ, इसको हम लोग डिटेल्ड में समझेंगे भी, ऐसा नहीं कि हम आपको डायरेक्ट ऐसे बताते हुए चलेंगे, ठीक। तो पहला जो प्रश्न है उसको देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप किसका संशोधित रूप है, गाल प्रक्षेप का, बहुशंकुक प्रक्षेप का, मालविट प्रक्षेप का या मर्केटर प्रक्षेप का, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि जो अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप है वो किसका पार्ट है, यानी किसका संशोधित रूप है, ठीक है। यहाँ पे आपका देखिए गाल प्रक्षेप है, बहुशंकुक है, बहुशंकुक या इसे कहते हैं पॉलीकोनिक, ठीक है। क्या बोला जाता है इसे, पॉलीकोनिक बोला जाता है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। और मर्केटर को आप जान ही रहे हैं, मालविट को भी जान ही रहे हैं। तो एक बार थोड़ा सा आप प्रक्षेप के बारे में जान लीजिए कि प्रक्षेप होता क्या है, ठीक है। यदि स्टीयर के शब्दों में हम लोग समझें तो प्रक्षेप ग्लोब पर जो अक्षांश या देशांतर रेखाओं को हम लोग एक सपाट कागज पे क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, तो ग्लोब पर अक्षांश या देशांतर रेखाओं का ये जो जाल होता है, ठीक है, इसे जब हम लोग कागज पे दिखाएंगे तो ये क्या होता है, आपका प्रक्षेप बोला जाता है, ठीक है।
अब यहाँ पे जो आपका दिया गया है गाल प्रक्षेप, तो प्रक्षेप कई आधारों पे इसका वर्गीकरण हम लोग करते हैं, जिसमें आपका एक होता है कि प्रकाश के आधार पे, प्रकाश का मतलब प्रकाश के सोर्स के आधार पे, एक आपका होता है गुण के आधार पे, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो होता है ये रचना विधि के आधार पे। तो सबसे ज्यादा जो प्रश्न आपसे पूछे जाने वाले हैं वो रचना विधि के आधार पे जो प्रश्न आपका प्रक्षेप बनाया जाता है, इसमें जो जब प्र, आपका प्रक्षेप आते हैं उसी से मैक्सिमम प्रश्न आपसे क्या होते हैं, पुटअप किए जाते हैं, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय जो प्रक्षेप है ये किसका संशोधित रूप है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो प्रक्षेप होता है ये आपका पॉलीकोनिक का, ठीक है, किसका संशोधित रूप है, पॉलीकोनिक का संशोधित रूप होता है, यानी कि बहुशंकुक का। और जो अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप है ये आपका पार्ट होता है किसका, जो गुण के अनुसार जो आपका सॉरी ये रचना के आधार पे जो डिवाइड किया जाता है, रचना के आधार पे इसको बेसिकली हम लोग चार पार्ट में डिवाइड करते हैं प्रक्षेप को, जिसमें आपका कोनिकल प्रोजेक्शन होता है और उसी कोनिकल प्रोजेक्शन में पॉलीकोनिक होता है, ठीक है, उसकी एक टाइप में। इसमें राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बहुशंकुक प्रक्षेप का ये एग्जाम्पल है। और यदि पेंक की हम लोग बात करें तो पेंक ने पहली बार जो है जो स्थलाकृतिक मानचित्र होता है उसमें जो है शंकु प्रक्षेप की जगह अंतर्राष्ट्रीय जो प्रक्षेप था, बहुशंकुक प्रक्षेप की जगह अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप को अधिक महत्व दिया था, ठीक है। इतना आपका क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। अभी आगे आपका मर्केटर के बारे में भी मिलेगा, मालविट के बारे में भी मिलेगा, गाल प्रक्षेप के बारे में भी मिलेगा, तो इसलिए एक जगह आपको पूरा डिटेल बताने की आवश्यकता है नहीं। अगला प्रश्न देखिए दिया है कि निम्न में से कौन सा प्रक्षेप यथाकृतिक और शुद्ध दिशा को प्रदर्शित करता है, ठीक है। यथाकृतिक माने कि आपका आर्थोमॉर्फिक, आर्थोमॉर्फिक की यानी कि जो शुद्ध आकृति को दिखाता हो, ठीक है। यथाकृतिक मतलब शुद्ध आकृति, जैसे आपका ग्लोब पर जो प्लेस होता है, ठीक है, ग्लोब पे मान लीजिए जो प्लेस आपको दिखाई दे वही सेम प्लेस आपका जो कागज पे आप दिखा रहे हैं वही सेम प्लेस उतना ही, ठीक है, वैसे ही शुद्ध रूप में दिखाया जाए। तो ये आपका क्या होता है, यथाकृतिक। और शुद्ध दिशा क्या होता है कि इसमें आपका जो दिशा या एजीमुथल प्रोजेक्शन जो होता है इसमें दिशा को शुद्ध रूप से दिखाया जाता है, ठीक। जैसे आपका ग्लोब पे दिशा दिखाएगी वैसे आपका कहाँ पे जो कागज पे आप मैप बनाएंगे उसमें दिखाएं, ठीक। तो कह रहा है कि इसमें यथाकृतिक और शुद्ध दोनों जो है कौन प्रदर्शित करता है, क्या बोन प्रक्षेप कर रहा है, मालविट कर रहा है, मर्केटर कर रहा है या सिनुसॉइडल कर रहा है, ठीक है। तो देखिए आपका ये बोन प्रक्षेप जो है ये नहीं कर रहा है, मर्केटर प्रक्षेप जो है ये यथाकृतिक तो है और शुद्ध दिशा भी ये प्रदर्शित करता है, ठीक है। इसके अलावा जो सिनुसॉइडल है ये आपका सिनुसॉइडल जो है ये होमोलोग्राफिक है, यानी सम क्षेत्रफल को प्रदर्शित करता है, ठीक। मालविट भी आपका क्या है, सम क्षेत्रफल को भी प्रदर्शित करता है। और जो आपका बोन प्रक्षेप है ये भी आपका सम क्षेत्रफल के अंतर्गत ही आएगा, समक्षेत्रफल प्रक्षेप के अंतर्गत ही आएगा। जबकि जो मर्केटर है ये आपका शुद्ध आकृति और शुद्ध दिशा को प्रदर्शित करता है। इसके साथ साथ यहाँ पे आपका एक और प्रक्षेप है, प्रोजेक्शन है, जिसे हम लोग कहते हैं ध्रुवीय खमद्य। ठीक है, ध्रुवीय खमद्य प्रक्षेप के नाम से भी इसे जाना जाता है। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। और इसका पूरा वीडियो और पूरा पीडीएफ आपको वहाँ जो पेड बैच है उसमें मिल जाएगा। ठीक है, ध्रुवीय खमद्य प्रक्षेप के बारे में बात करें कि ध्रुवीय खमद्य जो प्रक्षेप होता है उसके बारे में कौन सा कथन यहाँ पे आपका जो दिया गया वो सत्य है। ठीक, ऑप्शन ये देखिए, इसमें दिया है यह यथाकृतिक प्रक्षेप होता है, यह समदूरस्थ शुद्ध मापनी पर आधारित होता है, यह शुद्ध दिशा प्रक्षेप का एक उदाहरण प्रस्तुत करता है। ठीक है, तो हम लोग बात कर रहे हैं ध्रुवीय खमद्य प्रक्षेप की। ठीक है, तो जो आपका ध्रुवीय खमद्य प्रक्षेप होता है ये आपका यथाकृतिक होता है यानी आर्थोग्राफिक होता है और यह शुद्ध दिशा प्रक्षेप का भी उदाहरण प्रस्तुत करता है। ठीक है, तो इसमें आपका जो ऑप्शन है ए और सी यानी डी ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, शंकु प्रक्षेप का एक प्रकार नहीं है। अब शंकु प्रक्षेप किसका प्रकार होता है? ये ये रचना आधारित जो प्रक्षेप के प्रकार है उसमें आएगा शंकु प्रक्षेप यानी conic projection. अब जिसमें आपका देखिए बोन प्रक्षेप है, बहुशंकुक है, गाल प्रक्षेप है और अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप है। तो जो शंकु प्रक्षेप है इसके टाइप्स की हम लोग बात करें तो इसमें आपका देखिए बोन भी है, बहुशंकुक भी है और अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप भी है। इसमें आपका एक मानक अक्षांश का भी जो प्रक्षेप है वो भी आपका है, दो मानक अक्षांशीय जो प्रक्षेप है वो भी इसमें शामिल होता है। लेकिन जो आपका यहाँ पे गाल प्रक्षेप है तो ये आपका बेलनाकार प्रक्षेप के अंतर्गत आएगा। ठीक है, गाल जो है ये आपका सिलेंड्रिकल में आ जाएगा, बेलनाकार में। तो इसमें राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। फिफ्थ नंबर देखिए, केप काहिरा रेल मार्ग और इंडीज पर्वत को दिखाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रक्षेप जो है आपका कौन सा है? यहाँ पे कह रहा है कि यदि आपने ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग के बारे में सुना होगा, उसके लिए भी अलग अलग प्रक्षेप दिखाए जाते हैं। ठीक है, उसको किस पे, किस मानचित्र प्रक्षेप पे बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो आपका केप काहिरा रेल मार्ग है या इंडीज पर्वत है, ठीक, इसको दिखाने के लिए सबसे सही जो उपयुक्त प्रक्षेप होगा, इसमें देखिए ऑप्शन में आपका गोलाकार प्रक्षेप है, मालवीय प्रक्षेप नहीं होगा, सिनुसॉइडल, मर्केटर प्रक्षेप। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा सिनुसॉइडल प्रक्षेप पे ही केप काहिरा रेल मार्ग और इंडीज पर्वतमाला को दिखाया जाता है। ठीक, क्योंकि यहाँ पे उन क्षेत्रों को दिखाया जाता है जिनका देशांतरी विस्तार जो है बहुत कम हो।
ठीक है, उतना ज़्यादा देशांतरी विस्तार ना हो। और यहाँ पे क्या होता है, ये आपका बेसिकली हम लोग बात करें तो सिनुसॉइडल प्रक्षेप भी कई प्रकार के होते हैं, जिसमें आपने दो पढ़ा होगा, एक आपका विच्छिन्न सिनुसॉइडल, एक आपका सैमसन फ्लेमस्टीड का सिनुसॉइडल। ठीक है, तो इसमें जो सबसे सही आंसर हो जाएगा ये सैमसन फ्लेमस्टीड का, फ्लेमस्टीड का सिनुसॉइडल प्रक्षेप। अब इसको दो नाम से जानते हैं, सैमसन और फ्लेमस्टीड। ये क्यों कहते हैं? सैमसन ने इसको बनाया था, ठीक है, 1650 के आसपास इस प्रक्षेप को, और 1700 के आसपास जो है ये फ्लेमस्टीड ने क्या किया था, इसका यूज किया था, इसका प्रयोग बताया था। ठीक, तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट आ जाइए, तो यहाँ पे देखिए जो आपका कोर्स चल रहा है उसमें टोटल आपका पूरे टॉपिक पे आपको वीडियो पीडीएफ मिलेंगे। इसके अलावा लाइव क्लास मिलेगी। अभी देखिए लाइव क्लास आपका चल नहीं रही है, और एनसीईआरटी का भी टोटल क्लास जो है आपको मिलेगा। तो एनसीईआरटी का भी आपका क्लास चल ही रहा है। अभी फिजिकल ज्योग्राफी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था पूरा, अभी इंडिया का कर रहे हैं, यानी कि इलेवेंथ क्लास का जो भारत का भौतिक पर्यावरण है। और एनसीईआरटी आपका चाहे बिहार में आप पीजीटी की सोच रहे हैं, झारखंड पीजीटी, राजस्थान पीजीटी, नवोदय या ईएमआरएस जो एकलव्य मॉडल स्कूल का है, सभी के लिए एनसीईआरटी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ईएमआरएस के लिए तो एनसीईआरटी आपका रामबाण है, क्योंकि जो 80 प्रश्न आपका नवोदय का जैसे सिलेबस उसका है, 80 प्रश्न जो नवोदय में पूरा पूछा था, एनसीईआरटी से पूछा था, वही आपका ईएमआरएस भी यहाँ से पूछेगा। चलिए आगे बात करें कि गुण के आधार पर कौन सा प्रक्षेप का प्रकार नहीं है। ठीक है, बोन प्रक्षेप है, यथाकृतिक प्रक्षेप है, समक्षेत्र प्रक्षेप है, शुद्ध दिशा प्रक्षेप है। तो अभी हमने आपको बताया था कि जो गुण के आधार पे जो शंकु प्रक्षेप है उसके प्रकारों में आपका कौन सा था, बोन प्रक्षेप था। शंकु किसके आधार पे है, ये आपका रचना के आधार पे प्रयोग जो प्रक्षेप का प्रकार है। ठीक है, तो इसमें जो बोन प्रक्षेप है ये आपका गुण के आधार पे नहीं होगा, जबकि यथाकृति जिसे हम लोग शुद्ध आकृति आर्थोग्राफिक कहते हैं, समक्षेत्र प्रक्षेप, ठीक है, और आपका शुद्ध दिशा प्रक्षेप, तो ये सभी क्या है, ये तीनों आपके गुण के आधार पे प्रक्षेप के वर्गीकरण के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। तो इसमें राइट आंसर ये हो जाएगा। सात नंबर देखिए, समक्षेत्रफल या होमोलोग्राफिक प्रक्षेप के अंतर्गत शामिल कौन किया जाता है। समक्षेत्रफल के अंतर्गत देखिए बेलनाकार समक्षेत्र प्रक्षेप है, मालवीय प्रक्षेप है, बोन प्रक्षेप है या सभी। इसमें आपका कह रहा है कि समक्षेत्रफल प्रक्षेप यानी होमोलोग्राफिक प्रोजेक्शन के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है, बेलनाकार समक्षेत्र प्रक्षेप आता है, मालवीय भी आता है और आपका जो है बोन प्रक्षेप भी आता है। इसके अलावा सिनुसॉइडल आता है, अभी ऊपर हमने बताया ध्रुवी खमद समक्षेत्र प्रक्षेप भी आता है, तो यानी कि ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए आठ नंबर में इसमें दे रखा है बाल्टिक देशों का ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग और आल्पस पर्वतीय क्षेत्र को किस प्रक्षेप पर दिखाया जाता है। चलिए ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाल्टिक देशों को, ठीक है, और ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग व आल्पस पर्वतीय क्षेत्र को हम लोग जो है किस प्रक्षेप के अंतर्गत इसको दिखाते हैं, ये आपसे प्रश्न यहाँ पे पूछा जा रहा है। ठीक है, ऑप्शन आपके पास है एक मानक अक्षांश वाला प्रक्षेप, मालवीट प्रक्षेप, या फिर आपका दो मानक वाला प्रक्षेप या मर्केटर प्रक्षेप। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक मानक वाला अक्षांश, मानक अक्षांश वाला प्रक्षेप। ठीक है, ये साधारण शंकु प्रक्षेप भी इसे कहते हैं। इसमें क्या होता है कि ध्रुव जो है एक चाप के आर्क के रूप में होता है। इसमें जो सभी देशांतर होते हैं एक मानक अक्षांश पर यहाँ पे केवल शुद्ध मापनी होती है और यहाँ पे एक ही मानक अक्षांश होता है। जैसे ये मान लीजिए हम शुद्ध देशांतर ये आपका खींच लिए और ये जो आपका यहाँ पे जो मानक अक्षांश है केवल एक ही होगा। दो मानक वाले में क्या होता है कि यहाँ पे आपका दो मानक अक्षांश हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा एक मानक अक्षांश वाला प्रक्षेप पे आपका ट्रांस साइबेरियन या बाल्टिक या ट्रांस कैनेडियन रेल मार्ग या अल्पस पर्वत, अमेरिका और कनाडा की सीमा को भी आपका एक मानक अक्षांश वाले प्रक्षेप से ही दिखाया जाता है। ठीक है, नौ नंबर देखिए, भारत का मानचित्र सामान्यतः किस प्रक्षेप पर बनाया जाता है? ठीक, कई बार ये आपसे प्रश्न पूछा गया है कि भारत का जो मानचित्र है वो जनरली हम लोग किस प्रक्षेप पे बनाते हैं, मालवीय पे, बहुशंकुक पे, बोन प्रक्षेप पे या सभी पे। ठीक, तो इसमें जो बनाया जाता है ये आपका बनाया जाता है बोन प्रक्षेप पे। बोन प्रक्षेप पे जो है आपका भारत का मानचित्र सामान्यतः इसी पे बनाया जाता है क्योंकि यहाँ पे आपका सभी अक्षांश वृत्तों की लंबाई शुद्ध होती है। ठीक, अफ्रीका को छोड़कर अन्य जो महाद्वीपों का मानचित्र है उसके बनाने के लिए इसका उपयोग होता है। जैसे चिली को आप दिखा रहे हैं, फ्रांस को, बेल्जियम को, ठीक है, यूएसए को दिखा रहे हैं, ये सभी आपका इस पे बनते हैं और भारत का भी आपका जनरली इसी पे बनाया जाता है। और डिटेल जानने के लिए आप वहाँ पे पेड बैच में जाएंगे, वहाँ पे आपको इस सब का डिटेल मिल जाएगा। ठीक है, दस नंबर देखिए यहाँ पे पूछा है, मर्केटर प्रक्षेप के बारे में सत्य कथन कौन सा है? इसका प्रयोग नौ संचालन और पत्तनों की दिशा के लिए किया जाता है, तो ये आपका राइट है। पवनों की दिशा और नौ संचालन के लिए उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ समुद्री धाराओं के संबंध में भी मर्केटर का उपयोग किया जाता है। यह शुद्ध दिशा और यथाकृतिक प्रक्षेप है, ये आपका राइट है पहला प्रश्न से ही। ठीक है, विश्व के वर्षा वितरण और अपवाह प्रतिरूपों को भी इसमें दर्शाया जाता है। तापमान को भी हम लोग जो है मर्केटर में दर्शाते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक, तो इसमें तीनों आपके सही हैं, यानी एक दो तीन आपके, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है, तो ये टोटल आपका जो है दस प्रश्न हम लोगों ने देखा। अब इन दस प्रश्नों में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका कितना सही हो रहा है। ठीक है, और इसी तरह से आपका जो map projection का जो पूरा क्लास चलेगा, ठीक है, जो चल रहा है वो आपका, आप कोर्स में जाएंगे, कोर्स में आपका पूरा टॉपिक हमने ऐड कर दिया। इसके अलावा टेस्ट सीरीज का भी पोर्टल ऐड कर दिया जाएगा, जिससे आप हर एक यूनिट में जाके टेस्ट भी दीजिए और प्रैक्टिस भी करिए और थ्योरी भी पढ़िए, ठीक है। तो map projection आपका इसका वीडियो थ्योरी का वहाँ पे ऐप पे मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।